दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम ऐसे पांच लक्षणों के बारे में बात करेंगे, अगर आपके शरीर में दिखाई दे रहा है तो आपको सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि आपका लीवर खराब हो सकता है। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ शेयर भी करते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस टाइप की तमाम वीडियोज में लेकर के आता रहता हूं। आइए दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं, समझते हैं। तो एक्चुअली अनियमित जीवन शैली और खराब खान पान की वजह से लीवर की समस्या आम हो गई है। लीवर की समस्या से पाचन क्रिया काफी प्रभावित होती है, जिसके कारण गैस से लेकर अपच तक कई सारी समस्याएं आपको देखने को मिलती हैं। इसके अलावा लीवर हमारे शरीर का महत्वपूर्ण अंग है। यह हमारे शरीर में मौजूद गंदगी को साफ करने का काम करता है, साथ में ही कई सारी बीमारियों को दूर करने का भी काम करता है। ऐसे में लीवर को बेहतर तरीके से कार्य करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर लीवर में किसी तरह की परेशानी हो जाए तो शरीर में विषाक्त पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे लीवर डैमेज होने की संभावना बनी रहती है। कुछ ऐसे लक्षण हैं जिसे लीवर में खराबी की ओर इशारा करते हैं, जिसके बारे में आपको जानना बेहद जरूरी है। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग उसी के बारे में जानेंगे कि ऐसे कौन से लक्षण हैं जो आपको नजर आते हैं तो आपको अलर्ट होने की जरूरत है। बस वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। आइए देखते हैं। सबसे पहले पीला पड़ना। लीवर में किसी भी प्रकार की कोई समस्या होने पर सबसे पहले शरीर के साथ साथ त्वचा, नाखून और आंखों में पीलापन नजर आने लगता है। सबसे पहले आंखों में पीलापन नजर आने लगता है, यहां तक कि पेशाब भी पीला आने लग जाता है। ऐसा शरीर में उच्च बाइल के कारण होता है। अगर शरीर में लीवर सही ढंग से काम नहीं कर रहा है तो बाइल तेजी से बनना शुरू हो जाता है और शरीर के कुछ अंगों में उसका प्रभाव दिखने लगता है। अगर आपके नाखून, स्किन और आंखों में पिछले कुछ दिनों से पीलापन बढ़ता जा रहा है तो आपको तुरंत नजदीकी डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि उस समय लीवर खराब होने के चांसेस बढ़ गए हैं। आपको तुरंत जो है अलर्ट होने की जरूरत है और आपको इलाज कराने की जरूरत है। इसके अलावा पेट का बढ़ना, पेट का निकलना, पेट का आकार बढ़ने का एक वजह लीवर में सूजन भी हो सकता है। अधिकतर लोग पेट बढ़ने की समस्या को मोटापा समझते हैं, इसे नजरअंदाज कर देते हैं, जो कि यह आगे चलकर गंभीर समस्या का रूप ले लेता है। इसीलिए अगर आपका पेट बिना वजह बढ़ रहा है तो इस स्थिति में आपको अपने डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत है और आपको जांच कराने की जरूरत है। लीवर आपका खराब हो सकता है, डैमेज हो सकता है। इसके अलावा बार बार मतली आना यानी उल्टी जैसा सेंसेशन होना, लीवर में प्रॉब्लम होने पर इंसान को हर समय घबराहट महसूस होती रहती है और जिसके कारण मतली आने की जैसी समस्या शुरू हो जाती है, हमेशा जी मिचलाता रहता है, साथ में ही उल्टी जैसा सेंसेशन बना रहता है। जब बॉडी में बाइल्स की मात्रा ज्यादा हो जाती है तो उल्टी होने जैसा महसूस होने लग जाता है। ऐसे में आप अपने डॉक्टर से मिलें, इसका इलाज शुरू कर दें, अन्यथा यह प्रॉब्लम बड़ी हो जाएगी तो आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा थकान महसूस होना, लीवर में किसी भी तरह की खराबी होने की स्थिति में मरीज को हर समय थकान थकान सा महसूस होता रहता है। इसके अलावा आंखों के नीचे डार्क सर्कल बनने लगता है। ये सभी आपके लीवर के खराब होने की ओर इशारा कर रहा है। लीवर कमजोर होने पर आपकी स्किन के सेल्स को डैमेज कर सकता है, साथ ही बाल भी झड़ने लग जाते हैं। ऐसी स्थिति में आप अपने डॉक्टर की सलाह लें ताकि समय रहते ही इस समस्या से आपको निजात मिल सके। बाकी मानसिक प्रॉब्लम, लीवर खराब होने की शुरुआत में सिर्फ शारीरिक ही नहीं मानसिक दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि हमारे ब्रेन पर इसका प्रभाव पड़ता है। ब्रेन तुरंत रिस्पॉन्स नहीं कर पाता और मरीज हमेशा कंफ्यूजन में बना रहता है। ऐसे में वीडियो में पहले बताए गए सभी लक्षणों के साथ ये लक्षण होने पर समझ लें कि आपके लीवर में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेना है। या फिर लीवर के लिए क्या इलाज कर सकते हैं, इस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है। ये सिर्फ लक्षणों के बारे में वीडियो था, आप वो वीडियो देख सकते हैं और उससे आप जो है अपने लीवर को मजबूत कर सकते हैं, अपने लीवर को डिटॉक्सिफाई कर सकते हैं, अपने लीवर को मजबूत बना सकते हैं ताकि आपका हेल्थ बना रहे। तो दोस्तों, ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की तमाम वीडियोस को लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।